हमने पुंच के अंदर एक खबर चलाई थी के रांग पार्किंग जो है वो एक सरदर्द बनती जा रही है और देखा जा रहा है कि आज ट्राफिक प्लीस उस पर संग्यान लेते हुए पुंच में जो रांग पार्किंग है उस पर बड़ी कारवाई जो है वो कर रही है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि ट्राफिक प्लीस की तरफ से पुंच जिले में जितनी भी रंग पार्किंग में गारियां लगी है उन्हें जो है वो उठाया जा रहा है बड़ी कारवाई ट्राफिक प्लीस की तरफ से पुंच में जो है वो देखी एक खबर चलाई थी या पुंच में जो है वो जाम देखा जा रहा है पर आज देखा जा रहा है कि ट्राफिक प्लीज ने एक बड़ी कारवाई उन लोगों पे की है जो लोग रास्ते में ही गारी पार्क करके चले जाते हैं और देखा जाता है कि पुंच में वो जाम लगा रहता है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि यहां पर क्रैन जो है वो लाई गई है जिससे जो रांग पार्किंग की गई है उन गारियों को जो हटाया जा रहा है यहां से उठाया जा रहा है ट्राफिक पलीज के कुछ अधिकारी है हम सीधा उनसे ही बात करेंगे जिस तरह से देखा जा रहा है कि गारियों को जो है यहां से अटाया जा रहा है लोग रांग पार्किंग करके चले जाते हैं पर यह नहीं सोचते कि पुंच में इसकी वज़ा से हाथ से पेश आते हैं य इसे अधिशला लगातार चलता रहेगा मैं आपके मादयम से लोगों से गुजार्श करता हूं के हम अलाइन चलाइन हारे गाड़ी को यहां चलाइन दिया हूँ है लेकर लोग नौज़ चलान बगद रहे हैं और ना ही गाड़ियां यहां से उटा रहे हैं तो मेरी लोगो तो आपको बताते हैं ट्राफिक प्लीस की तरफ से बड़ी कारवाई जो है वो पुंच में की गई है कल हमने एक खबर चलाई थी कि पुंच के अंदर रांग पार्किंग एक बड़ा जो है वो बनती जा रही है और उसी को देखते हुए ट्राफिक प्लीस जो है उसने संग्यान लिया है और बड़ी कारवाई जो है वो पुंच में की गई है दस से जादा चलाई जो है वो लोगों के किये गए हैं जिन्होंने रंग पार्किंग में गारियां लगाई थी और कह गारियों को सीजबी किया गया है